कभी सुना है आचार सहीता लागू हो गई है? कभी सोचा है क्या है आचार सहीता? आचार सहीता निश्पक्ष चुनाव कराने के लिए चुनाव आयोग कुछ नियम बनाता है इन नियमों को आचार सहीता कहते है लोगसभा और विधानसभा चुनावों के दोरान सभी पाथियों, नेताओं और सरकारों को इन नियमों का खास तोर पर पालत करना होता है आचार सहिता की शिरुवात सबसे पहले साल 1960 में केरल विधानसभा चुनाव में हुई थी जिसमें इसके तहत बताया गया कि उबिद्वार क्या कर सकता है और क्या नहीं इसके बाद साल 1962 में हुई लोगसभा चुनाव में पहली बार चुनाव आयोग ने इस सहिता के बारे में सभी राजनितिक पार्टियों को बताया 1967 के लोकसभा और विधानसभा चुनाव में चुनाव आयोग ने सभी सरकारों से इसे लागू करने को कहा और ये सिलसिला आज भी जारी है समय समय पर चुनाव आयोग इसके दिशा निर्देशों में बदलाव करता रहता है चुनाव की तारीखों के एलान के साथ ही आचार सहीता लागू हो जाती है और जब तक चुनाव के नतीजे घोशित नहीं होते ये लागू रहती है चुनाव में हिस्सा लेने वाले राजनेतिक दल, उमिद्वार, सरकार और प्रश्वासन समीत चुनाव से जुड़े सभी लोगों पर इन नियमों का पालन करने की सिम्वितारी होती है चली बताते हैं कि आचार सहीता लगने के बाद क्या कुछ गाइडलाइन का पालन करना होता है आचार सहीता लागू होने के बाद केंद्र या राज्य सरकार कोई भी नई योजना, नई खोशनाएं नहीं कर सकती है कोई भूमी पूजन और लुकारपन भी नहीं हो सकता है चुनावी तैयारियों के लिए सरकारी संसाधनों का इस्तमाल नहीं किया जा सकता है सरकारी गाड़ी, बंगला, हवाई जहाज आदी का उपयोग मना होता है आचार सहिता लागों कोते ही दिवारों पर लिखे गए सभी तरह के पार्टी संब्धित नारे और प्रचार समगरी जैसे होडिंग, बैनर और पोस्टर भी हटा दिये जाते हैं साथी साथ राजमितिक दलों को रैली, जुलूस या फिर मीटिंग के लिए परमीशन लेनी होती है धार मेकर जगाओं और प्रतीकों का इस्तमाल चुनाव के दौरान नहीं किया जाता है मतदाताओं को किसी भी तरह से रिश्वत नहीं दी जा सकती है मतदान की दिन और उसके बाद 24 गंटे पहले किसी को शराव वितरित नहीं की जा सकती है वहीं अगर कोई भी नियमों का पालन नहीं करता है या उलंधन करते हुए पाया जाता है तो चुनाव आयोग उसके खिलाफ कारवाई कर सकता है उमिद्वार को चुनाव लड़ने से रोक सकता है या उसके विरुद FIR दर्च हो सकती है दोशी पाय जाने पर उन्हें जेल भी जाना पड़ सकता है उमीद है आपको समझ आ गया होगा कि क्या कुछ है आचान सहीं का फिनाल अस वीडियो में इतना ही ऐसे ही जानकारी भरे वीडियोस के लिए लोकमत हिंदी को जरूर सब्सक्राइब करें